नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Jammu Links News में और मैं हूं विशाल शर्मा। जम्मू वासी इस समय बिजली की किल्लत से जूझ रहे हैं और विशेषकर परेशानी ये है कि अनस्केड्यूल्ड पावर कट्स, यानी कि जिनका कोई समय नहीं और असमय जो है वो पावर कट्स लगना और रात के समय जिस वक्त हर कोई जो है वो दिन की थकावट से निजात पाने के लिए सुकून की नींद चाहता है, उस समय पावर का बंद होना, यानी कि लाइट का बंद होना और उसके आगे आपके एसी, पंखा, कूलर बंद होना। लेकिन अच्छी खबर यह है कि अब जेपीडीसीएल ने, Jammu power distribution corporation limited ने जो खबरें हमने चलाई, जो मुहिम हमने चलाई और जो आप लोगों ने प्रदर्शन किए इस भीषण गर्मी में, उसका असर दिखा है। और जेपीडीसीएल ने फिलहाल जम्मू अर्बन यानी कि अर्बन जम्मू एरियाज के लिए पर्टेनिंग टू एसटीडी सेकंड के जो है वो पावर स्केड्यूल जारी किए हैं, यानी कि समय सारणी जारी की है कि कब आपके घर की बिजली जो है वो काटनी है। और अच्छी बात तो यह है कि अगर इसके अकॉर्डिंग पावर कट्स लगेंगे तो पहली बात यह रहेगी कि आप आराम से सो पाएंगे, क्योंकि इस शेड्यूल के मुताबिक रात 12 बजे के बाद कोई कट ही नहीं है। जो आखिरी कट है वो 11 से रात 12 बजे का है, वो भी ग्रुप बी में है, यानी कि 12 बजे के बाद जो है वो किसी भी जो एरियाज यहां पर मेंशन किए गए हैं, बहुत से एरियाज हैं जम्मू अर्बन के, तो उन एरियाज में पावर कट जो है वो नहीं लगेगा। और जो total duration of the cuts है, यानी कि जो यहां पर टाइम दिया गया है उसके मुताबिक 24 घंटे में 6 घंटे से ऊपर की बिजली कटौती नहीं होगी, यानी कि दो घंटे, दो घंटे, एक घंटा और एक घंटा, दो दो चार और दो छह, तो ये छह घंटे का जो है ये पावर कर्टेलमेंट जो है वो इस नए टाइम टेबल के अकॉर्डिंग बनता है। तो अगर इसे ही फॉलो किया जाएगा तो 24 घंटे में 6 घंटे की अगर कटौती होगी तो कोई बड़ी बात नहीं है, एक बड़ी राहत है। और दूसरी बात यह है कि इस टाइम स्केड्यूल के मुताबिक रात 12 बजे के बाद जो है वो बिजली बंद नहीं होगी जम्मू अर्बन में। हालांकि रूरल के लिए फिलहाल जो है वो हमारे पास टाइम टेबल मौजूद नहीं है और शायद डिपार्टमेंट ने जारी भी नहीं किया है, लेकिन अर्बन के लिए जो है वो जारी कर दिया गया है। और मैं आपको बता दूं कि दो ग्रुप्स बनाए गए हैं और इन दो ग्रुप्स में जो है वो अलग अलग एरियाज को जो है वो डिवाइड किया गया है और ऑल्टरनेट डेज के हिसाब से जो है वो पावर कर्टेलमेंट होगी, यानी कि जिस दिन एक ग्रुप में 9 से 11 बजे तक बिजली बंद रहेगी तो अगला जो ग्रुप है यानी कि जो ग्रुप बी है वहां पर वो समय 11 से 1 बजे है। तो ये जो टाइम टेबल बनाया गया है, यानी कि अगर एक दिन एक ग्रुप में जो है वो बिजली दो घंटे के लिए आती है तो उसी समय दूसरे ग्रुप में वो दो घंटे का पावर कट होगा और फिर जब यहां पर बिजली आएगी तो पहले ग्रुप में दो घंटे का पावर कट जो है वो लगेगा। ये लोड शेडिंग का प्रोसेस होता है, यानी कि जब आपके पास लोड बढ़ जाता है और सप्लाई उतनी नहीं रहती, जब आपके उपकरण हीटअप होते हैं गर्मी में, आपके जो केबल्स हैं, जो बाहर इक्विपमेंट लगा है, ट्रांसफार्मर्स हैं या बाकी की चीज़ें हैं, जब वो गर्मी और ओवरलोड की वजह से हीट होते हैं तो उन्हें कूल डाउन करने के लिए ये लोड शेडिंग का प्रोसेस होता है कि एक एरिया को आपने सप्लाई दी और दूसरे को जो है वो बंद किया, इतने में वो नॉर्मल हो जाएगा, वो कूल डाउन हो जाएगा, दूसरे को दी। और दूसरा क्या है कि एकदम से लोड जो है वो आप पर नहीं पड़ता है। तो फिलहाल ये पूरी जो डिटेल, जो ये समय सारणी आप कहें, टाइम टेबल आप कहें या पावर कट्स का स्केड्यूल आप कहें, ये जारी हो चुका है Jammu Links News के तमाम सोशल मीडिया जो हैंडल्स हैं और विशेषकर जो फेसबुक पेज जिस वक्त, जिस पर आप मुझे इस समय लाइव देख रहे हैं, वहां पर भी ये आपको पूरा मिल जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि ये जो पावर कट्स हैं ये सुबह 9 बजे से इनकी शुरुआत होगी और रात 12 बजे तक जो है वो ये चलेंगे, लेकिन ये ऑल्टरनेट डेज पे चलेंगे, दो ग्रुप्स में चलेंगे। और इनिशियली जो पावर कट होंगे सुबह के समय वो 2 घंटे से शुरू होंगे, यानी कि जो ग्रुप ए है उसमें जो पहला कट है वो 9 से 11 का है, दूसरा कट जो है वो 1 से 3 बजे का है, उसके बाद अगला कट जो है वो 1 घंटे का है शाम का, वो है 5 से 6 बजे का। उसके बाद जो अगला कट है वो है रात 10 से 11 बजे का, ये ग्रुप ए, यानी कि ग्रुप ए जो है, जो ग्रुप ए के जो लोग हैं वो 11 बजे के बाद आराम से सो सकते हैं, लेकिन ग्रुप बी वालों को 1 घंटा जो है वो अतिरिक्त यहाँ पर इंतजार करना होगा, क्योंकि इनके पावर कट जो हैं वो सुबह 11 बजे से शुरू होंगे। तो 11 से 1, फिर 3 से 5, तो ये दो-दो घंटे के जो पावर कट हैं ये यहां तक हैं। उसके बाद 1 घंटे का पावर कट है 6 से 7 और फिर 11 से 12। लेकिन अच्छी बात यह है कि 12 बजे के बाद, ये तो जम्मू अर्बन है जिसमें अगर मैं एरियाज की बात करूं, मैं आपको इन शॉर्ट बता देता हूं, तो इसमें आपका रिसीविंग स्टेशन जो है वो आप पहले सुनिए, JDA complex, green belt, railway complex, transport Nagar, Trikuta Nagar, Gangyal new, Bahu fort, Gadigarh, Ashok Nagar, Shastri Nagar, greater Kailash, Seora, Nanak Nagar, Chhanni Himmat, Bathindi, Gangyal old, Babliana industrial estate, Digiana, Sidhra, Chattha and Hakkal, Satwari और सैनिक कॉलोनी। तो ये वो रिसीविंग स्टेशंस हैं जिन पर ये दो, ये जो ग्रुप ए और ग्रुप बी बनाए गए हैं और जिन्हें जिन्हें केवल 6 घंटे की पावर कर्टेलमेंट ऑफिशियली बताई गई है और रात 12 बजे के बाद कोई कट जो है वो इस टाइम टेबल, इस शेड्यूल के मुताबिक नहीं रखा गया है। यानी कि आपकी नींद का पूरा ख्याल जो है वो जेपीडीसीएल रखने के दावे कर रहा है इस नए शेड्यूल के मुताबिक। हालांकि टेक्निकल फॉल्ट, एरर, ब्रेकडाउन या कोई और समस्या अगर उत्पन्न होती है तो वो इस शेड्यूल के बाहर होगी, ये हमें समझना होगा, क्योंकि ये चीजें जो हैं, यानी कि ये चीज़ें इसमें कभी भी इन्वॉल्व नहीं होती हैं। कोई टेक्निकल फॉल्ट हो गया, कोई ब्रेकडाउन हो गया, कहीं पर ट्रांसफार्मर जल गया, कहीं पर आ, जो वायर है वो पंक्चर हो गई, तो ये चीज़ें आप इसमें से बाहर कर दीजिएगा, उसकी संभावना अभी भी रहेगी। लेकिन जो ऑफिशियल कट्स है, क्योंकि लोगों की ये मांग थी कि आप अनस्केड्यूल पावर कट कर रहे हैं, आपके पास कोई स्केड्यूल नहीं है, जब आपका मन करता है आप पावर काट लेते हैं, उसकी वजह से जो पानी है सिटी में उसकी किल्लत हो रही है। लोगों को ये मालूम नहीं होता कि बिजली कब आएगी, कब वो पानी लिफ्ट करें, कब वो इंतज़ार करें अपने घर में बैठ के कि पावर आएगी हम पानी भरें, कब पानी के लिए वो आ, किसी को कॉल करें। तो ये सब चीज़ें जो थी ये अनस्केड्यूल पावर कट की वजह से बहुत ज़्यादा गहराती जा रही थी। तो इसीलिए जो पहला अभी स्केड्यूल निकला है, कर्टेलमेंट स्केड्यूल निकला है, वो अर्बन जम्मू का ही है, जहां पर लोग जो हैं वो इस बिजली की वजह से पीने के पानी की भी किल्लत अब महसूस करने लगे थे। तो अगर जिम्मेवारी के साथ ये स्केड्यूल निकाला गया है तो उम्मीद है इसका पालन होगा, आपको बिजली इसी हिसाब से मिलेगी। और केवल 6 घंटे का जो कट है वो यहां पर बताया गया है। मैं बार बार ये कह रहा हूं कि इस हिसाब से बिजली कटौती आधिकारिक तौर पर सिर्फ 6 घंटे की ही रह गई है। वो 12 से 18 घंटे का जो हम कट अभी फेस कर रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि वो अब आपको फेस नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि इस स्केड्यूल का, इस समय सारणी का जो है वो पालन डिपार्टमेंट जरूर करेगा। और अगर पावर की बात करें तो शॉर्टेज बहुत है, स्केर्सिटी है, 3000 से 3200 मेगावाट की ज़रूरत है। नॉर्दर्न ग्रिड से हम 2000 के करीब मेगावाट हम ले रहे हैं, 600 के करीब हमारा अपना जो प्रोडक्शन है वो इस समय आ रहा है, यानी कि 2600 के करीब हमारे पास है। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमें 207 मेगावाट जो है वो एक्स्ट्रा एलोकेट किया है, तो उसकी एडिशन से जो है वो थोड़ी राहत मिली है। रमज़ान भी अब समाप्त होने वाले हैं और हो सकता है कि कश्मीर के साथ जो एडिशनल पावर अभी वहां पर है उसका भी एलोकेशन जो है वो दोनों ही संभागों में जो है वो इक्वली किया जाए। लेकिन फिलहाल जो अर्बन जम्मू के लिए ये स्केड्यूल आया है ये काफ़ी राहत भरा है। 6 घंटे का टोटल पावर कट है 24 घंटे में, और रात 12 बजे के बाद किसी भी क्षेत्र में जो है वो जो मैंने आपको रिसीविंग स्टेशन बताए हैं वहां पर पावर कट नहीं है। रूरल जम्मू के लिए फिलहाल कोई स्केड्यूल हमारे पास मौजूद नहीं है, ना ही डिपार्टमेंट ने जारी किया है। उम्मीद है कि पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉरपोरेशन लिमिटेड जो है वो रूरल जम्मू के लिए भी स्केड्यूल जारी करेगा, क्योंकि फिलहाल तो गर्मियों की शुरुआत हुई है, पिक्चर जो है वो अभी बाकी है अगर कहें, और तस्वीर जिस हिसाब से बनती दिख रही है, गर्मी बहुत पड़ने वाली है और अनस्केड्यूल्ड पावर कट्स जो हैं वो किसी को रास नहीं आएंगे। लोग सड़कों पर उतरें, लोग अपने हक के लिए आवाज़ उठाएं, लोग प्रशासन पर जो है वो दबाव बनाएं। उससे बेहतर यही होगा कि समय रहते जो है वो जिम्मेवारी के साथ जेपीडीसीएल जो है वो पावर शेड्यूल जो है वो लिस्ट जारी करे, टाइम टेबल जारी करे, ताकि लोग जो है वो पहले से ही अवगत हों कि कब बिजली बंद होगी, कब उन्हें क्या करना है, कब उन्हें पानी भरना है और किस हिसाब से उन्हें अपनी बाकी की जो ज़रूरतें हैं वो पूरी करनी है, ताकि लोग जो है वो खुद को ठगा हुआ ना समझें कि बड़े बड़े वादे तो किए गए, लेकिन ज़मीनी हकीकत जो है वो सिफर है, वो शून्य है। तो फिलहाल अच्छी खबर थी ये, और आप सभी को मैं यही कहूँगा कि ये उम्मीद करनी चाहिए कि विभाग जो है, जेपीडीसीएल जो है, वो इसी टाइम टेबल का पालन करेगा और आपको 6 घंटे पावर कट के साथ जो है वो बिजली देता रहेगा और रात 12 बजे के बाद आप सुकून की नींद जो है वो ले पाएंगे। नमस्कार।